गढ़वाल राइफल्स, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि यह भारतीय सेना की सबसे सीमित इलाके से बनने वाली सैन्य यूनिट है। इसमें केवल गढ़वाल के सात जिलों के युवाओं को शामिल किया जाता है। गढ़वाली सैनिकों की वीर गाथाएँ इतिहास के पन्नों में स्वर्णिम अक्षरों में लिखी जाती रही है और उन्हीं में से एक वीर थे जिनकी वीरता और पराक्रम के British अधिकारी तक मुरीद हो गए थे और उन्हें British सेना के सबसे बड़े सैन्य सम्मान Victoria Cross से नवाजा गया था। Gabbar Singh Negi का जन्म 21 अप्रैल सन अठारह को uttarakhand के टिहरी ज़िले के ग्राम मज्यूट चंबा में हुआ था। uttarakhand के गढ़वाल क्षेत्र को एक नया गढ़नायक मिल गया था। उन्हें बचपन में गबरू के नाम से जाना जाता था। गबरू ने बचपन से ही फौज में जाने का मन बना लिया था और साल 1913 में Gabbar Singh Negi British India में शामिल हो गए। उन्हें उनचालीसवीं गढ़वाल राइफल्स की दूसरी बटालियन में शामिल किया गया। सेना में उनको मात्र एक वर्ष ही हुआ था कि दुनिया में प्रथम विश्व युद्ध के बादल गिरने लगे थे। साल 1914 में प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो गया। फ्रांस की न्यू चैपल नामक जगह पर जर्मनी के सेना ने कब्जा कर लिया था। फ्रांस के पास इतनी बड़ी सेना नहीं थी कि वह जर्मनी के साथ सीधे हाथ लड़ सके। British सैनिकों के पास इतनी आधुनिक बंदूकें भी नहीं थी कि वह युद्ध लड़ सके। British सेना अपने साथ उनचालीसवीं गढ़वाल राइफल्स को युद्ध में ले गए। गढ़वाली सैनिक पहाड़ों से ताल्लुक रखते हैं। गढ़वाल राइफल्स को फ्रांस के पश्चिमी मोर्चे के लिए तैयार रखा गया था। अक्टूबर 1914 तक Garhwal regiment first way division के हिस्से के रूप में यमरेस की पहली लड़ाई के दौरान सुर्खियों में थी, जिसे मार्च 1915 में सातवीं डिवीज़न में शामिल होने के लिए चुना गया। पहाड़ी युद्ध कला में गढ़वाली सैनिक बहुत माहिर होते हैं। इस बार उनचालीसवीं गढ़वाल राइफल्स को फ्रांस में अपनी वीरता और शौर्य का परिचय देना था। नेगी की पलटन के कमांडर को जर्मनी की सेना ने मार दिया। इसके बाद Gabbar Singh Negi ने अपनी पलटन की कमान संभाल दी। Gabbar Singh Negi खुद युद्ध में आगे आगे चलने लगे। वह दुश्मन की एक के बाद एक खाइयों पर कब्जा करने लगे। जर्मनी सैनिक हैरान थे कि आखिर यह हो क्या रहा है। हाथों में संगीन यानी बैनट और बम लेकर गब्बर सिंह दुश्मनों का सफाया करने लगे। गब्बर सिंह ने जर्मनी को घुटनों पर ला खड़ा कर दिया था। जर्मनी की सेना के कई हथियारों के जाखरे जब्त कर दिए। Gabbar Singh Negi बम और संगीन से हमला करने वाली टीम का हिस्सा थे, जो कि दुश्मनों के मुख्य मोर्चों पर घुसकर हर बाधा को पार करने वाली पहले व्यक्ति थे। अंतिम खाई पर भी Gabbar Singh Negi ने कब्जा कर दिया और दुश्मन के वापसी हमले में 10 मार्च 1915 को वीर rifleman Gabbar Singh Negi शहीद हो गए। महज 20 साल की उम्र में उन्हें इतना बड़ा सम्मान मिला। उनकी कोई ज्ञात कब्र तो नहीं है, किंतु उनका नाम न्यूवे चैपल मेमोरियल पर दर्ज है। उनका नाम लंदन में मेमोरियल गेट के गुंबद पर शामिल लोगों में से एक था, जिनका सन 2000 में अनावरण किया गया। Gabbar Singh Negi को मरणोपरांत सबसे बड़े सैन्य सम्मान Victoria Cross से नवाजा गया। नेगी की पत्नी संतूरी देवी को भारत सरकार कार्यालय बुलाया गया, जहाँ Victoria Cross को उनकी यूनिट ने अधिग्रहित किया। क्वीन मैरी का शोक पत्र और Victoria Cross नेगी की विधवा के लिए गर्व का स्रोत था।
नेव चैपलिन में उन सैंतालीस सौ से ज़्यादा भारतीय सैनिकों का स्मारक बना है जिन्होंने पश्चिमी मोर्चे पर अपनी शहादत दी थी। और आज भी प्रतिवर्ष 21 अप्रैल को चंबा में उनके स्मारक पर गढ़वाल राइफल्स द्वारा रैतलिंग परेड और भव्य मेले का आयोजन होता है और उन्हें याद कर उन्हें सलामी दी जाती है। धन्य है Gabbar Singh Negi, जिन्होंने विदेश की माटी पर भी ऐसा अदम्य साहस और पराक्रम दिखाया। सैल्यूट है उन सभी गढ़वाली वीरों को, उन भारतीय सैनिकों को जिन्होंने अपनी प्राण की आहुति दी। जय हिंद, जय भारत, जय बद्री विशाल।